रोजाना काम आने वाले छोटे छोटे gharelunushke जो आपके काम को बना देंगे बहुत ही आसान, समय निकालकर जरूर पढ़े। दादी माँ के पंद्रह नुस्खे। एक, पेट घटाने के लिए अपने दिन की शुरुआत जीरा पीने से या नींबू पानी पीने से या भीगे हुए बादाम और अखरोट खाने के साथ करें। दो, रात का खाना खाने के बाद अगर आप तीन इलायची चबाकर गर्म पानी के साथ खाते हैं तो आपके बाल जड़ों से मजबूत हो जाते हैं। तीन, दही में चावल के दाने और चूना मिलाकर खाने से दो हफ्तों के अंदर अंदर आपके चेहरे का रंग साफ हो जाएगा। चार, अगर आपके बाल ज़रूरत से ज़्यादा झड़ते हैं तो एक महीना रोज़ाना काजू का सेवन करें, आपके बाल मजबूत हो जाएंगे। पाँच, अगर आप बहुत पतले हैं और आपके गाल चिपके हुए हैं तो रात की बासी रोटी को सुबह एक पाव दूध के साथ खाएं, ऐसा करने से गाल भर जाएंगे। छः, सात हजार महिलाओं में से ऐसे एक महिला होती है जिसे पीरियड्स के दौरान भी प्रेगनेंसी ठहर जाती है। सात, सुबह उठकर खाली पेट लहसुन की दो कलियां चबाएं और उसके बाद एक गिलास नींबू पानी पी ले। ऐसा रोजाना करने से वजन तेजी से कम होने लगता है। आठ, लहसुन में मौजूद तत्व स्तनों का ढीलापन दूर करने में मदद करते हैं। इसका रोजाना सेवन करने से आपके स्तनों में कसावट आती है। नौ, उड़द की दाल को पीस ले और रात में सोने के समय सिर पर लेप लगाएं। ऐसा कुछ दिनों तक करने से गंजापन दूर हो जाएगा। दस, जिन बच्चों की शारीरिक लंबाई कम होती है या शरीर कमजोर होता है उन्हें पपीता रोज खाना चाहिए। ग्यारह, मूली को काटकर उसका रस रोजाना पिए। बवासीर के दर्द को ठीक करने में मदद करता है। बारह, अदरक को लंबे समय तक ताज़ा रखने के लिए उसे फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में रखें ताकि यह सूख न जाए और लंबे समय तक ताज़ा रहे। तेरह, काले चने की सब्जी बनाते हुए चाट मसाले का इस्तेमाल ज़रूर करें। ऐसा करने से काले चने की सब्जी बहुत ही ज़्यादा स्वाद बनेगी। चौदह, दही अगर ज़्यादा खट्टा हो जाता है तो उसमें थोड़ा सा पानी डालें और फिर कपड़े में बांधकर कुछ देर के लिए लटका दे। ऐसा करने से उसकी खटास कम हो जाएगी। पंद्रह, अगर हिचकी ज़्यादा आ रही हो और बंद नहीं हो रही हो तो पुदीने के पत्ते चबाएं, हिचकी आना बंद हो जाएगी। अगर आपको यह टिप्स पसंद आई हो तो जल्दी से इसे शेयर कीजिए और ऐसी ही और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।